हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel Mahee creation of fashion world पे। तो आज की ड्रेस हम कटोरी की सहायता से बनाने वाले हैं। तो चलिए आप लोग वीडियो को पूरा देखिएगा कि मैं कैसे कटोरी की सहायता से laddu gopal ji की ड्रेस को बनाती हूँ। तो ये देखिए, हम पहले एक गोल कट कर लेंगे जो कि हमारे laddu gopal ji की फ्रॉक बन जाएगी। ये देखिए, कपड़े को इस प्रकार से फोल्ड करके हम लोग एक गोल सर्कल बना लेंगे और इस प्रकार से उसे कट कर लेंगे। ये देखिए, मैंने ये गोल काट लिया है। ये देखिए, आप इसे अच्छे से कट करके एकदम गोल कर लें, फिनिशिंग कर लें इसकी। चारों तरफ से हम इसे पूरा गोल कट कर लेंगे। ये देखिए मैं कैसे कट कर रही हूँ। इस प्रकार से आप लोग भी इसे अच्छे से कट करके गोल कर लीजिएगा। ये देखिए, ये गोल कट हो चुका है। अब हमने जो सिल्क का कपड़ा लिया है, हम उसे भी इसी के साइज का गोल कट कर लेंगे। ये देखिए, गोल कट हो चुके हैं। अब हम इसमें चारों तरफ से सिलाई लगा देंगे। पहले एक इंच का कट लगाएंगे हम बीच में, जहाँ पे हमारे laddu gopal ji की कमर होती है वहाँ पे मैंने एक इंच का कट कर लिया है। अब हम इस पे चारों तरफ से सिलाई कर देंगे। और इसे पलट लेंगे। अब ये देखिए, मैंने कटोरी रख ली है सिल्क कपड़े पे और उस पे ये गोल हम कटोरी की सहायता से पूरा गोल कर लेंगे। कटोरी की सहायता से क्या है कि इस पे अच्छा गोल टच आ जाएगा। ये देखिए, फिनिशिंग के साथ हम इस कपड़े को पूरे गोल आकार पे कट करेंगे और फिर हम इससे डिज़ाइन बनाएंगे। तो ये देखिए, मैंने ये गोल सर्कल काट लिए हैं। अभी अब इसको हम अच्छे से फिनिशिंग दे देंगे। अब हम कटोरी की सहायता से ऐसे बहुत सारे गोल सर्कल कट करेंगे। ये देखिए, मैंने कट करके रख लिए हैं। आप भी ऐसे ही कट कर लीजिएगा। अब कटोरी को साइड पे रख देते हैं और चलिए अब डिज़ाइन बनाना स्टार्ट करते हैं। ये देखिए, सुई धागे की सहायता से हम ऐसे बारीक बारीक टाके लगा के पूरे कपड़े पे डबल फोल्ड करके इस पे हम डबल डबल सिलाई लगा लेंगे। ये देखिए, ये फ्लावर जैसा बन गया है। ये देखिए, ऐसे कपड़े को डबल फोल्ड करके हम बारीक बारीक सिलाई लगाएंगे उस पर। आप देख लीजिए, मैं एक और फ्लावर बना के रेडी कर रही हूँ। ये देखिए, ये ऐसे बनाना है हमको। ऐसे हम बहुत सारे फ्लावर बना के रख लेंगे। ये देखिए, मैंने बहुत सारे फ्लावर बना लिए हैं। अब हम इसको मशीन की सहायता से उस फ्रॉक पे अटैच करेंगे या फिर आप इसे हाथ से भी लगा सकते हैं। मशीन से लगाने में थोड़ी फिनिशिंग अच्छी आ जाती है और काम जल्दी हो जाता है, तो आप मशीन से ही लगाइएगा। ये देखिए, हम पूरी ड्रेस पे इन फ्लावरों को लगा देंगे। ये देखिए, मैंने पूरी ड्रेस पे ऐसे फ्लावर लगा दिए हैं और ड्रेस कैसी लग रही है। अब हम जो कान्हा जी की जो कमर है उस पे हम सुई धागे की सहायता से लेस अटैच करेंगे। आप मशीन से भी लगा सकते हैं, पर ये बहुत मोटा मोटा हो गया है वहाँ पे, तो मशीन नहीं चल रही है, इसलिए मैं हाथ से अटैच कर रही हूँ उस पर। अगर आपकी मशीन चल जाए तो आप मशीन से भी लगा लीजिएगा। चारों तरफ हम लेस लगा देंगे जिससे इसका लुक अच्छा आने लगेगा। ये देखिए, मैंने लेस लगा दिया है। अब हम कान्हा जी की चोली बना लेंगे। मैंने एक पट्टी ली है, उस पे बीच पे मैंने लेस लगा दी है। जो लेस मैंने कमर पे लगाई है कान्हा जी की फ्रॉक के, वही लेस मैंने चोली पे भी लगाई है। ये देखिए, चोली बन के रेडी हो गई है। अब हम सुई धागे की सहायता से इसे भी अटैच कर देंगे उस पे कमर पे। अब हम पूरी ड्रेस पे स्टोन लगा लेंगे। ये देखिए, मैं स्टोन अटैच कर रही हूँ। पहले हम फेविकोल लगाएंगे और फिर उसके ऊपर मोतियों को रखते जाएंगे। ये देखिए, पूरी ड्रेस पे मैंने स्टोन लगा लिए हैं और ड्रेस बन के रेडी हो गई है। और ड्रेस कैसी बनी है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और मेरे वीडियो को लाइक और चैनल को Subscribe ज़रूर करिएगा। Thank you.